JAI HIND DOSTO, kaise hain aap log। तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2013 में आई एक disturbing film the house with 100 eyes के बारे में। फिल्म की स्टार्टिंग में हमें एक नोटिस दिखाया जाता है जहां पे लिखा होता है सन 2000 में जे ली नाम के फिल्म मेकर को एक पैकेज मिला था जिसके अंदर 58 वीडियो टेप्स थी। इस टेप के अंदर जो फुटेज थी वो बहुत ज्यादा शॉकिंग थी, जिसे देख के किसी भी इंसान का दिमाग खराब हो सकता था। आगे हम जो भी मूवी देखने वाले हैं वो उसी टेप में से निकाली गई है और ये एक स्नफ फिल्म है। फिर हमें वो वीडियो टेप दिखाई जाती है जिसमें हम एड नाम के बंदे को देखते हैं जो कि एक फिल्म मेकर था। उसकी एक वाइफ थी सुजैन जो फिल्म मेकिंग में उसका हाथ बटाया करती थी। जब वो दोनों स्क्रीन से हटते हैं तो हम वहाँ पे एक चेयर देखते हैं जिसके नीचे खून पड़ा हुआ था, जिससे हमें पता चलता है कि ये उनका टॉर्चर रूम है और वो दोनों स्नफ फिल्म्स बनाते हैं। एड डिस्क्राइब करता है अपनी फिल्म्स के बारे में और बताता है कि ये उसका क्रिएशन है। वो लोगों पे असली टॉर्चर करता है क्योंकि वो रियल रिएक्शन लेना चाहता है। और अगली फिल्म के लिए उसने एक बहुत ही तगड़ी स्क्रिप्ट तैयार की है जिसमें उन्हें तीन लोगों की जरूरत है, यानी वो तीन लोगों को पकड़ेगा और उनका मर्डर करेगा और इन सब में सुजैन उसका साथ देगी। वो ये भी बताता है कि उसने अपने घर में 100 कैमराज लगाए हुए हैं ताकि उसका कोई भी विक्टिम यहाँ से भाग ना सके। रात को सुजैन जब डिनर तैयार कर रही होती है तो एड वहाँ पे आके उससे पूछता है कि वो क्या बना रही है। सुजैन उससे कहती है कि वो उसके लिए स्पेशल डिश बना रही है, तो एड उससे जबरदस्ती पहले वो डिश चखवाता है। उसके बाद वो उसके पास आके कैमरा में कहता है कि उसकी वाइफ सबसे खूबसूरत है और वो एक एंजल की तरह है जिसने उससे शादी की है। वो ये भी बताता है कि वो सुजैन का दूसरा पति है क्योंकि उसका पहला पति उसे अक्सर मारा पीटा करता था, जिसकी वजह से सुजैन ने उसे डाइवोर्स दे दिया था। अगली सुबह वो लोग अपने विक्टिम्स को पकड़ने के लिए तैयार हो रहे होते हैं। सुजैन कैमरा में क्रीपी स्माइल देती है और बताती है कि वो अपने पति के लिए तैयार होती है क्योंकि उसकी माँ ने कहा था कि अगर अपने पति को खुश रखना है तो उसे अच्छा दिखना होगा। फिर वो दोनों अपनी कार लेके अपने विक्टिम्स की तलाश में निकल जाते हैं, लेकिन तभी सुजैन एड से कहती है कि वो अपनी मर्डर किट तो भूल ही गए हैं। ये सुन के एड वापस घर में जाता है मर्डर किट लेने के लिए और कैमरा में उसके अंदर मौजूद सारे औजार दिखाता है और बताता है कि उन औजारों से वो कैसे लोगों को मारता है। उसके बाद वो दोनों फिर विक्टिम्स की तलाश में निकल जाते हैं। रास्ते में उन्हें एक लड़का और दो लड़कियां जाते हुए दिखती हैं, तो एड गाड़ी रोक के उन तीनों से कहता है कि वो एक फिल्म बना रहे हैं और उन्हें तीन एक्टर्स की जरूरत है। वो तीनों उससे पूछते हैं कि वो किस टाइप की फिल्म बना रहा है, तो एड उससे कहता है कि वो अडल्ट फिल्म बना रहा है। ये सुन के वो तीनों उससे कहते हैं कि उन्हें उसकी फिल्म में काम नहीं करना और वो तीनों वहां से जाने लगते हैं। एड उन्हें गाली देता है और रुकने के लिए कहता है, लेकिन वो तीनों नहीं रुकते और वहां से चले जाते हैं। रात को जब एड घर पहुंचता है तो वो खाना नहीं खाता क्योंकि वो अभी तीन विक्टिम्स को नहीं ढूंढ पाया था और उसकी मूवी बनने में लेट हो रहा था। अगले दिन वो फिर विक्टिम्स की तलाश में निकलते हैं, लेकिन उन्हें कोई भी नहीं मिलता। लेकिन रात में उन्हें तीन दोस्त मिलते हैं जो कि उनकी फिल्म करने के लिए तैयार थे, क्योंकि एड ने उन्हें वादा किया था कि अगर वो उसी गाड़ी में बैठेंगे तो वो उन्हें फिफ्टी डॉलर्स देगा। हम देखते हैं कि वो तीनों नशे में थे और उन लोगों को पैसों की जरूरत थी ताकि वो ड्रग्स खरीद सकें। वो एड से कहते हैं कि अब वो गाड़ी में बैठ गए हैं तो वो उन्हें उनके पैसे दे दे, लेकिन एड उनसे कहता है कि फिल्म कंप्लीट होने तक वो उन्हें कुछ भी पैसे नहीं दे सकता। ये सुन के वो तीनों उस पर हमला कर देते हैं और उसे पीटते हैं और वहां से भाग निकलते हैं। उस रात भी एड खाना नहीं खाता क्योंकि उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। सुजैन उसकी प्लेट उठा के किचन में ले जाती है और उसे धोती है और उसके बाद उसके टकले पे किस करके वो सोने चली जाती है। एड बहुत उदास होता है, इसीलिए वो अपनी ही स्नफ फिल्म देखने का फैसला करता है। वो अपनी एक डीवीडी निकाल के प्ले करता है जिसमें वो एक लड़की को टॉर्चर कर रहा था और ये देख के वो अपने आप को वहीं पे प्लेजर देता है। अगले दिन वो दोनों फिर विक्टिम्स की तलाश में निकल जाते हैं, लेकिन पूरे दिन ढूंढने पर उन्हें कोई भी नहीं मिलता। रात को उन्हें तीन लोग मिलते हैं जिन्हें पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत थी, इसीलिए वो उसकी फिल्म में काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो उन तीनों को अपने घर में ले आते हैं और उनसे कहते हैं कि वो जल्द ही फिल्म शूट करने वाले हैं और पैसा उन्हें तभी मिलेगा जब वो उनकी पूरी बात मानेंगे। एड सुजैन से कहता है कि वो इन तीनों का ख्याल रखे और वो जा रहा है शूटिंग की तैयारी करने के लिए। वो दो लड़कियां सुजैन से पूछती हैं कि क्या वो उनका वॉशरूम यूज कर सकती हैं, तो सुजैन उन्हें वॉशरूम में लेके जाती है। वो दोनों लड़कियां बात करती हैं कि ये घर कितना क्रीपी है और उन्हें यहाँ पे कुछ अच्छी वाइब नहीं आ रही। क्रिस्टल अपनी दोस्त मॉली से कहती है कि उसे नहीं लगता कि वो ये फिल्म कर पाएगी क्योंकि वो बहुत ज्यादा नर्वस है और उसे यहाँ पे कुछ अजीब सा लग रहा है। ये सुन के मॉली उससे कहती है कि उन्हें ये लोग ढेर सारे पैसे देंगे जिससे वो अपने लिए एक नया घर भी खरीद सकते हैं, तो वो चुपचाप इनके लिए काम करे ताकि उनकी जिंदगी अच्छी हो सके। कुछ देर बाद एड उन तीनों को दारू पिलाता है जिससे वो नशे की हालत में हो जाते हैं और फिर एड कहता है कि अब उन्हें फिल्म शूट करनी चाहिए। वो सुजैन को अपने साथ ले जाता है और उससे कहता है कि वो कुछ भी वियर्ड नहीं करेगी, उसे एक परफेक्ट शॉट चाहिए ताकि उसकी डीवीडी ज्यादा बिके और वो जानता है कि ये ट्रिपल कास्ट है तो ये उसकी बेस्ट सेलिंग डीवीडी होने वाली है। उसके बाद वो फिल्म बनाना शुरू करते हैं और वो लड़के से अपना इंट्रोडक्शन देने के लिए कहते हैं। वो लड़का उन्हें बताता है कि उसका नाम क्लच है और वो 18 साल का है और वो ये फिल्म इसीलिए कर रहा है क्योंकि उसे पैसों की जरूरत है। फिर वो मॉली से इंट्रोडक्शन लेते हैं तो मॉली उन्हें बताती है कि उसे स्टार्टिंग से ही ऐसे फिल्में करनी थी क्योंकि ऐसी फिल्मों में पैसा बहुत ज्यादा होता है और वो पैसे से प्यार करती है। जब वो क्रिस्टल का इंटरव्यू लेते हैं तो क्रिस्टल काफी नर्वस फील करती है। वो रोते हुए कहती है कि वो ये फिल्म नहीं करना चाहती, तो एड उसे डांटता है और उससे कहता है कि वो एंड मौके पे मना कैसे कर सकती। सुजैन क्रिस्टल से पूछती है कि क्या वो घर जाना चाहती है, तो क्रिस्टल उससे कहती है हाँ। ये सुन के सुजैन एड को क्रिस्टल के साथ भेजती है ताकि वो उसे घर ले जा सके और मॉली क्रिस्टल को दरवाजे तक छोड़ने आती है। उसके बाद सुजैन क्लच और मॉली को स्टूडियो में लेके आती है जहां उन्हें वीडियो शूट करनी थी। वो उन्हें नेकेड होने के लिए कहती है तो वो दोनों नेकेड हो जाते हैं और सुजैन उनसे कहती है कि ये रूम साउंड प्रूफ है तो यहाँ पे काफी अच्छी रिकॉर्डिंग होने वाली है। इधर एड क्रिस्टल को वापस घर में ले आता है और उसे पीटता है। वो उससे कहता है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई उसकी फिल्म को मना करने के लिए। वो उसका सर जमीन पे मारता है जिससे क्रिस्टल बेहोश हो जाती है और एड उससे कहता है कि वो उसे अपनी फिल्म में कास्ट करके ही रहेगा क्योंकि बहुत मुश्किल से उसे विक्टिम मिले हैं तो वो इसे जाया नहीं जाने दे सकता। इधर क्लच और मॉली सुजैन से पूछते हैं कि उन्हें शूटिंग कब स्टार्ट करनी है, तो मॉली उनसे कहती है कि उसका पति ये सब डिसाइड करेगा।
वो उन्हें उसी रूम में लॉक कर देती है और एड के पास जाती है और वहाँ वो देखती है कि एड ने क्रिस्टल को जख्मी कर दिया है और उसे बांध दिया है। वो अपना एक बॉक्स निकालती है जिसके अंदर कई सारे ड्रग्स थे। एड उससे पूछता है कि वो क्या करने वाली है, तो सुजैन उससे कहती है कि वो ड्रग्स की मदद से क्रिस्टल को वापस होश में लाने वाली है। जब सुजैन उस ड्रग्स को इंजेक्ट करती है तो क्रिस्टल को होश आ जाता है और वो अपने आप को उस रूम में देख के बहुत रोती है। एड उसके हाथ में कील घुसा देता है जिससे उसे बहुत दर्द होता है और वो उससे कहता है कि उसकी फिल्म बहुत अच्छी बनने वाली है। उसके बाद वो मॉली और क्लच के पास जाते हैं उनकी शूटिंग करने के लिए, जहां एड सुजैन से कहता है कि वो यहाँ से चली जाए क्योंकि वो यहाँ पे अकेले ही सब मैनेज कर लेगा। सुजैन एक रूम में जाती है जहाँ उसने एक पेट रखा हुआ था। वो उसे लेके क्रिस्टल के पास जाती है और उसे बताती है कि ये उसकी पेट है। क्रिस्टल देखती है कि वो एक लड़की है जिसके हाथ पैर उन्होंने काट रखे हैं और उसे वो एक पेट की तरह पाल रहे हैं। वो पेट पूरे सदमे में होती है जिसने अपने आप को पूरी तरह पेट ही मान लिया था। क्रिस्टल उससे कहती है कि ये लोग कितने बुरे हैं, तो पेट उससे कहती है कि ये लोग बहुत अच्छे हैं जो उसे रोज खाना देते हैं। इधर एड क्लच पे गुस्सा कर रहा होता है क्योंकि वो उसके मुताबिक काम नहीं कर रहा होता। तभी सुजैन वहाँ पे आती है और एड से कहती है कि वो उन पे गुस्सा ना करे, वो उन्हें कुछ समय दे अकेले में वक्त बिताने के लिए, तो वो जरूर अच्छी परफॉर्मेंस देंगे। ये सुन के एड उसकी बात मान लेता है और सुजैन उन दोनों को बेडरूम में ले जाती है और उनसे कहती है कि वो दोनों यहाँ पे आराम करें, वो कुछ घंटों में दोबारा शूटिंग करेंगे। उसके बाद एड क्रिस्टल के पास जाता है उसको टॉर्चर करने के लिए। क्रिस्टल उससे कहती है कि वो भगवान के लिए उसे यहाँ से जाने दे, वो किसी को इस बारे में नहीं बताएगी। तो एड उस पर हंसता है और उससे कहता है कि वो ऐसा ड्रामे ना करे क्योंकि पहले भी कई विक्टिम्स ऐसा कह चुके हैं और इस बात का उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। वो कैमरा ऑन करता है और क्रिस्टल की रिकॉर्डिंग करने लगता है। वो क्रिस्टल की शर्ट फाड़ता है और उसका पेट देखता है और उससे कहता है कि उसके पेट में काफी चर्बी जमा हो गई है, तो उसे उसका पेट काट के उसकी चर्बी निकालनी होगी। क्रिस्टल उससे कहती है कि वो ऐसा ना करे तो वो उसका कान काट देता है। उसके बाद वो उसका पेट फाड़ के उसका फैट बाहर निकालता है और उसी मांस के टुकड़े को क्रिस्टल को जबरदस्ती खिलाता है। फिर वो हथौड़े से क्रिस्टल का हाथ तोड़ देता है जिससे उसे बहुत दर्द होता है और ब्लड लॉस होने की वजह से क्रिस्टल की वहीं पे मौत हो जाती है। इधर सुजैन उस लड़के के पास आती है तो वो लड़का सुजैन से ड्रग्स मांगता है और उससे कहता है कि अगर वो ड्रग्स लेगा तो वो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। सुजैन उसे अपना बॉक्स दिखाती है जिसके अंदर कई सारे ड्रग्स थे और वो लड़का उसे स्मोक करता है जिससे उसे काफी अच्छा लगता है। तभी सुजैन के दिमाग में आता है कि उसे मूवी में कुछ बदलाव करने चाहिए, तो वो उस लड़के को पैरालाइज करने के लिए इंजेक्शन लेती है और तुरंत उसके पीठ में घुसा देती है जिससे वो लड़का पैरालाइज होने लगता है। उसके बाद सुजैन बड़ा सा इंजेक्शन लेती है और उसके अंदर एक लिक्विड डालती है। वो उस इंजेक्शन को क्लच के पेट में घुसाती है जिससे क्लच खून की उल्टी करने लगता है और उसकी वहीं पे मौत हो जाती है। सुजैन जब उस मेस को साफ करने के लिए जाती है तो एड वहां पे आ जाता है। जब वो क्लच पे जमीन पे मरा देखता है तो वो सुजैन पे बहुत गुस्सा करता है और उससे कहता है कि उसने उसके लीड एक्टर को ही मार डाला है तो अब ये फिल्म कैसे कंप्लीट होगी। सुजैन उससे कहती है कि उसका मरने का तरीका बहुत ही अच्छा था। तो एड उससे कहता है कि लोगों को उनकी फिल्म में टॉर्चर देखना पसंद है, ना कि ऐसे लोगों को आसानी से मरता हुआ देखना।
वो सुजैन से ये भी कहता है कि अब वो खुद अपनी फिल्म में एक्ट करेगा। तो सुजैन उससे कहती है कि वो ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि वो शादीशुदा है। ये सुन के एड उस पर हंसता है और उसे अपने साथ टीवी रूम में ले जाता है। वो तकिए से एक सीडी निकालता है और उसे प्ले करता है, जिसमें वो एक लड़की के साथ इंटीमेट हो रहा था। सुजैन ये देख के हैरान हो जाती है और बहुत रोती है। वो उससे पूछती है कि ऐसा वो कब से कर रहा है, तो एड उससे कहता है कि वो अपने विक्टिम्स को मारने से पहले उनके साथ यही करता है। उसके बाद एड मॉली को लेके उस रूम में जाता है, जहां मॉली क्लच की लाश देख के हैरान हो जाती है। एड उसके साथ जबरदस्ती करना चाहता है तो मॉली उस पर हमला कर देती है और उसके कैमरे से उसके सर पे मारती है, जिससे एड जख्मी हो जाता है। उसके बाद मॉली वहां से भागने के लिए बाहर निकलना चाहती है, लेकिन वो देखती है कि सभी खिड़की और दरवाजे बंद हैं। एड सुजैन को पुकारता है तो सुजैन उसके पास आती है और उसका दर्द कम करने के लिए वो उसे एक इंजेक्शन लगाती है। तभी एड महसूस करता है कि वो अपना शरीर नहीं हिला पा रहा है, तो वो सुजैन से पूछता है कि उसने उसके शरीर में क्या इंजेक्ट किया है। सुजैन उसे बताती है कि उसने उसे पैरालाइज कर दिया है और ये उसकी सजा है उसे धोखा देने के लिए। उसके बाद सुजैन मॉली को ढूंढने जाती है, लेकिन मॉली के हाथ गन लग गई थी। वो उस गन से सुजैन को शूट कर देती है और वहां से भागने लगती है। तभी वो स्लॉटर रूम में पहुंचती है, जहां वो क्रिस्टल की लाश को देखती है और बहुत रोती है। बदला लेने के लिए वो एड के पास जाती है और उसके सर में शूट करके उसे मार डालती है। जब सुजैन वहां आती है तो वो उसे भी शूट कर देती है, लेकिन तभी सुजैन उसके पैर में चाकू घुसा देती है और वो वहां से भागने लगती है। सुजैन जमीन पे पड़ी गन लेके मॉली को मारने के लिए जाती है, लेकिन मॉली उल्टा उस पर हमला कर देती है, जिससे सुजैन की मौत हो जाती है और ब्लड लॉस होने की वजह से मॉली की भी वहीं पे मौत हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इस फिल्म की कहानी जो कि काफी डिस्टर्बिंग थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों आज हम जिस चैनल को शाउट आउट दे रहे हैं उसका नाम है गेमर बॉय नाउ। ये एक गेमिंग चैनल है और अगर आपको इनका कंटेंट पसंद आता है तो आप इन्हें सब्सक्राइब जरूर करिएगा। साथ ही हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए, और मूवी लिंक्स के लिए आप हमें Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।